नमस्कार दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके और आपके फैमिली मेंबर्स के नाम पे कितनी ज़मीन है और आप उस ज़मीन का एग्जैक्ट मैप देखना चाहते हैं कि वो ज़मीन कहाँ पे है, इसके अगल-बगल किस-किस की ज़मीनें हैं और आप उसका पूरा विवरण देखना चाहते हैं, जो काम आप पटवारी या लेखपाल को बुला के किया करते थे, लेखपाल आता था, वो पूरा एक मैप लाता था हार्ड कॉपी में और आपको दिखाया करता था कि आप देखिए आपकी ज़मीन यहाँ यहाँ पे है। वही काम आप ऑनलाइन घर बैठे इवन अपने मोबाइल से भी एक सिंगल क्लिक पे आप अपनी अथवा किसी की भी ज़मीन देख सकते हैं कि उसके नाम पे कितनी ज़मीन है, कहाँ कहाँ पे है, कितने हेक्टेयर है, कितने एकड़ है, कितने बीघा है, ये सारा डिटेल देख सकते हैं, उसकी एग्जैक्ट लोकेशन क्या है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे शो रिपोर्ट पीडीएफ, आपके सामने एक मैप खुल के आ जाएगा और वो मैप आपको बताएगा कि आपकी ज़मीनें कहाँ कहाँ पे हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं आपकी ज़मीन का पूरा नक्शा यहाँ पे आ चुका है। अगर आपको अपने ज़मीन का गाटा संख्या भी मालूम नहीं है तो भी आप इसे अपने नाम से सर्च कर सकते हैं और उसी नक्शे के नीचे पूरी डिटेल दी हुई है, जैसे आपकी ज़मीन कितनी है, आपकी ज़मीन के आसपास किस किस की ज़मीनें हैं, कौन कौन से प्लॉट नंबर हैं, कौन कौन से गाटा संख्या है। अगर हमने इस पर कोई लोन ले रखा है तो वो भी डिटेल हमें दिखाई दे जाएगी। और इस नक्शे की सहायता से ये भी देख सकते हैं कि आपकी ज़मीन कौन दबाए हुए है, मतलब एक्चुअल आपकी ज़मीन की माप कितनी है और आपकी माप नक्शे में कितनी है, तो जिससे कि आपको पता चल जाएगा कि आपकी ज़मीन कौन दबाए हुए है। यही काम अगर आपको ऑफलाइन करना पड़े तो आपको एक रिटर्न एप्लीकेशन देनी होती है, उसके बाद लेखपाल आकर आपकी ज़मीन को नापता है। ये एक लंबी प्रक्रिया है जिसमें कई दिन या हफ्ते भी लग सकते हैं। आपको शुरू से अच्छे से समझाएंगे जिससे कि आप अपनी ज़मीन के पटवारी खुद ही बन पाओगे। इस वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार विजिट किया है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आप अपनी ज़मीन का मैप मोबाइल में भी देख सकते हैं, लैपटॉप या डेस्कटॉप में भी देख सकते हैं। आपको गूगल का क्रोम ब्राउजर ओपन करना होगा और यहाँ पे आपको टाइप करना होगा भूलेख, और आप जिस भी स्टेट के रहने वाले हैं उसका नाम लिखना है, जैसे यूपी, एमपी, जो भी आप स्टेट के रहने वाले हैं उसका भूलेख के बाद में आपको नाम लिखना होगा। जैसे मैं यूपी का रहने वाला हूं तो मैं यूपी टाइप करूंगा, भूलेख यूपी, और एंटर करूंगा। जो पहला साइट खुलेगा उसी पे आपको क्लिक करना है। ये आपको पहला साइट दिख रहा है, इसी पे आपको क्लिक करना है। तो उसमें पहला ऑप्शन आता है डिस्ट्रिक्ट चुनने का, जनपद चुनने का। अब आप यूपी में जिस भी डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले हैं वो डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे मैंने अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लिया है। इस डिस्ट्रिक्ट के अंतर्गत जितनी भी तहसील आएंगी वो तहसील को आपको सेलेक्ट कर लेना है। बाय डिफॉल्ट उस डिस्ट्रिक्ट में जितनी भी कनेक्टेड तहसील होंगी वो सारी की सारी यहाँ पे डिस्प्ले कर दी जाएंगी। तो आप अपनी रिस्पेक्टिव तहसील को सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब आपको अपना विलेज चुनना है, अपना एरिया चुनना है। आप यहाँ पे देखेंगे इस तहसील में जितने सारे विलेज आते हैं, जितनी सारी लोकेशन है वो सारी की सारी आ रही हैं। अगर आप इसमें सर्च ना कर पाएँ तो आप इसमें से विलेज का पहला नाम भी लिख सकते हैं। जैसे आपने सा दबाया तो सा नाम से जितने भी विलेज होंगे वो सब आ जाएंगे। जैसे मान लीजिए मैंने सलिया सेलेक्ट किया। अब आपने सिलेक्शन कंप्लीट कर लिया, जैसे आपने डिस्ट्रिक्ट चुन लिया, आपने तहसील चुन लिया, आपने विलेज चुन लिया।
अब आपके सामने मल्टीपल ऑप्शन आते हैं, जैसे आपको अगर खसरा या गाटा संख्या या प्लॉट संख्या आपको पता है तो आप यहाँ पे भरेंगे, यहाँ से आप इसको सेलेक्ट करेंगे। खाता संख्या पता है तो उससे सेलेक्ट कर सकते हैं, अथवा आपको कुछ भी नहीं मालूम तो खातेदार के नाम से भी कर सकते हैं। तो जैसे मुझे अपना गाटा संख्या पता है तो मैं यहाँ पे अपना गाटा संख्या भरता हूँ और सर्च करता हूँ, खोजे करता हूँ, तो यहाँ पे जो गाटा संख्या था वो आ गया। अब यहाँ पे इसको सेलेक्ट करना है और उदाहरण देखना है। यहाँ पे आपको एक कैप्चा कोड डालना है और कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपका पूरा डिटेल आ जाएगा, किस किस के नाम में खेत है, कितना खसरा या गाटा संख्या क्या है, कितना क्षेत्रफल है, कितने हेक्टेयर है। आप इसकी लैंग्वेज भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे अभी हिंदी सिलेक्टेड है, आप इंग्लिश सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सभी नाम आ गए, किस किस के नाम से है, सर्वे नंबर मीन्स गाटा संख्या आ गया है, कितना एरिया हेक्टेयर कितना है वो आ गया, अगर कोई ऑर्डर है उस पर तो आ जाएगा, रिमार्क आ जाएगा। अब अगर आपको अपना मैप देखना है तो हमारे पास से सर्वे नंबर या गाटा संख्या जो भी है उस पर आपको डबल क्लिक करना है। ये जो लिंक आ रहा है हाइपर लिंक, इस पर आपको डबल क्लिक करना है। तो जैसे मैं इस पर डबल क्लिक करता हूं, अब आपके सामने जो विंडो ओपन होके आएगी वो उस पर्टिकुलर प्लॉट नंबर या गाटा संख्या की संबंधित जानकारी के लिए होगी। यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे गाटे का भूनक्शा देखें, अगर आपको मान लो नक्शा देखना है तो इस पे आपको क्लिक करना है। तो भूखंड गाटे का भूनक्शा देखें, इस पे आपको क्लिक करना है। साइट थोड़ा सा स्लो रहती है क्योंकि इस पे बहुत सारा डेटा अपलोड रहता है, तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। तो लेफ्ट साइड जो है वो सिलेक्शन इन्फॉर्मेशन आ रही है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट आपने सेलेक्ट किया, कौन सी तहसील सेलेक्ट की, कौन सा गांव सेलेक्ट किया है, कौन सा गाटा संख्या, प्लॉट नंबर कौन सा सेलेक्ट किया है, वो इन्फॉर्मेशन आ रही है। तो सेकंड विकल्प मिलता है आपको सेलेक्ट रिपोर्ट का। यहाँ पे आप चाहते हैं कि जो हमने सिंगल प्लॉट नंबर डाला है उसी का मैप आए, अथवा all plots of same owner, अथवा मैं चाहता हूं कि मेरे नाम से जितने भी प्लॉट्स हैं वो सारे आ जाएं। यहाँ पे आपको कैप्चा कोड डालने के बाद शो रिपोर्ट पीडीएफ आपको क्लिक करना है। ये साइट थोड़ा सा स्लो रहती है तो आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा क्योंकि बहुत सारा डेटा इसमें सर्वर में रहता है और आपका जो स्पेसिफिक डेटा प्लॉट नंबर है उसका मैप प्रीफेच करके लेके आएगा, तो इसलिए थोड़ा सा स्लो रहता है। और ये काफ़ी हद तक आपके इंटरनेट कनेक्टिविटी की स्पीड पर भी डिपेंड करता है कि आपके इंटरनेट की स्पीड कैसी है, उस पर भी काफ़ी हद तक निर्भर करेगा। अगर आपका इंटरनेट का स्पीड थोड़ा ठीक है तो ये थोड़ा जल्दी आ जाएगा, अदरवाइज थोड़ा टाइम लगता है, इसमें दो से तीन मिनट लग सकता है, आपको वेट करना होगा। तो हमारा मैप आ चुका है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि पूरा का पूरा मैप जो है वो आ चुका है। यहाँ पे आपने जो प्लॉट संख्या डाली थी 760, वो 760 आ चुका है। यहाँ पे जो भी प्लॉट संख्या आप फाइंड आउट करते हैं वो प्लॉट पूरा हाईलाइट होके आता है, वो कलर फील्ड आता है ग्रे कलर में, सो that आपको ढूंढने में आसानी रहे। आपको इस मैप में ये भी पता चलता है कि आपके आगे पीछे कौन-कौन से प्लॉट हैं और वो भी आप निकाल सकते हैं कि किस किस के हैं, कितना एरिया है उनका, उनका अभी वर्तमान एरिया कितना है। इसको अगर आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करोगे तो पूरा का पूरा डिटेल आता है कि इसमें कौन-कौन से इसके ओनर हैं, तो खतरा संख्या क्या है, गाटा संख्या क्या है, इसका एरिया कितना है, इसको पहले किसके नाम था, अगर कोई बैनामा हुआ, ट्रांसफ़र हुआ तो वो किसके नाम से गया है, तो पूरा का पूरा डिटेल इसमें दिखाई देता है। आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं, ना आपको लेखपाल के पास जाने की ज़रूरत है, ना पटवारी के पास जाने की ज़रूरत है। आप घर बैठे आप अपने मोबाइल से अथवा लैपटॉप या डेस्कटॉप से आप देख सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें जिससे ये जानकारी उनको भी मिल सके। धन्यवाद।